बच्चों, आप सभी लोगों ने रामलीला तो ज़रूर देखी होगी, पर क्या आप जानते हैं कि रामायण नाम का ग्रंथ आदि कवि महर्षि वाल्मीकि द्वारा लिखा गया था और रामचरितमानस गोस्वामी तुलसीदास जी द्वारा। इन्हीं महाकाव्यों पर आधारित दशहरे के समय हमारे देश में रामलीला का मंचन किया जाता है और श्री राम कथा कही जाती है। रामचरितमानस में बहुत सारे पात्र हैं। आज मैं आपके लिए उन्हीं पात्रों की छोटी छोटी कहानियाँ लाई हूँ। चलिए हम कहानी शुरू करते हैं अयोध्या से। आप सबने अयोध्या का नाम तो ज़रूर सुना होगा। अयोध्या सरयू नदी के किनारे बसा हुआ उत्तर प्रदेश का एक बहुत ही प्राचीन शहर है। बहुत समय पहले की बात है, अयोध्या में एक राजा राज्य करते थे जिनका नाम दशरथ था। दशरथ की तीन रानियां थीं, कौशल्या, कैकेयी और सुमित्रा। बहुत समय बाद राजा के घर चार राजकुमारों का जन्म हुआ, जिनका नाम राम, भरत, लक्ष्मण और शत्रुघ्न रखा गया। राम की माता का नाम कौशल्या था, भरत की माता का नाम कैकेयी और लक्ष्मण व शत्रुघ्न की माता सुमित्रा थी। राम सबसे बड़े राजकुमार थे। वे बहुत ही शांत स्वभाव के थे और हर कार्य को सोच समझ कर ही करते थे। भरत अपने बड़े भाई राम और छोटे भाई लक्ष्मण व शत्रुघ्न से बहुत स्नेह करते थे। हाँ, लक्ष्मण को बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता था, परंतु सभी भाई अपने माता पिता का आदर करते थे और एक साथ मिलजुल कर रहते थे। इसी तरह शरारत करते खेलते सभी राजकुमार बड़े होने लगे। विश्वामित्र ऋषि विश्वामित्र एक दिन राजा दशरथ के महल में आए और उनसे राम और लक्ष्मण को मांगकर अपने साथ अपने आश्रम ले गए। विश्वामित्र के आश्रम को सिद्धाश्रम भी कहा जाता था। उन दिनों आश्रम में ऋषि मुनि रहते थे, पर आसपास के जंगलों से राक्षस आकर आश्रम में उत्पात करते थे। इस वजह से वहाँ ऋषि मुनियों को पूजा पाठ, तपस्या आदि करने में बहुत मुश्किल होती थी।
राम और लक्ष्मण उसी आश्रम में रहकर अस्त्र शस्त्र चलाने की विद्या सीखने लगे और साथ ही अपने गुरु की सेवा भी करते थे। वहीं रहते हुए आश्रम की देखभाल करते और ऋषि मुनियों की राक्षसों से रक्षा भी करते। राम लक्ष्मण नियम पूर्वक अस्त्र शस्त्र चलाने का अभ्यास कर, करते रहे। पूजा पाठ व तपस्या को भंग करने वाले सुबाहु व मारीच जैसे राक्षसों का वध किया। साथ ही में ताड़का नामक राक्षसी का भी वध कर आश्रम को राक्षसों से मुक्त किया, जिससे सभी ऋषि मुनि फिर से निश्चित होकर आश्रम में रहने लगे। ताड़का वध के पीछे भी एक छोटी सी कहानी है। दरअसल ताड़का एक यक्ष की पुत्री थी और उसका विवाह सुड नामक राक्षस के साथ हुआ। उसके शरीर में हजारों हाथियों का बल था और उसके कोप से जो सुंदर वन था उसे लोग ताड़का वन कहने लगे थे, जहाँ वो अपने पति और दो पुत्रों सुबाहु और मारीच के साथ रहती थी। और उसी वन में विश्वामित्र सहित अनेक ऋषि मुनि भी रहते थे। यह सब राक्षस आश्रम में आकर उत्पात करते थे। ताड़का का पुत्र मारीच स्वयं राक्षस नहीं था, पर बचपन से वो बहुत ही उपद्रवी था। ऋषि मुनियों को अकारण कष्ट दिया करता था। एक दिन उसके उपद्रवों से परेशान हो ऋषि अगस्त्य ने उसे राक्षस हो जाने का श्राप दे दिया। अपने पुत्र के राक्षस हो जाने पर सुड दुखी हो ऋषि अगस्त्य को मारने दौड़ा। ऋषि अगस्त्य ने उसे तत्काल भस्म कर दिया। अपने पति की मृत्यु व पुत्र के दुर्गति का बदला लेने के लिए ताड़का ऋषि अगस्त्य पे झपटी। ऋषि अगस्त्य ने उसे कुरूप हो जाने का श्राप दे दिया। अपनी कुरूपता वो अपने पति की का बदला लेने के लिए वो ऋषि अगस्त्य पे झपटी और उनका आश्रम नष्ट करने का संकल्प ले लिया। इस वजह से विश्वामित्र ने ताड़का का वध राम के हाथों करवा दिया। अब चलते हैं मिथिला की तरफ, जहाँ राजा जनक राज करते थे। एक बार मिथिला में वर्षा न होने से बहुत भयंकर सूखा पड़ा, जिसकी वजह से मिथिलावासी बहुत परेशान थे। एक ऋषि ने राजा जनक को यज्ञ करने के लिए कहा और यज्ञ की समाप्ति पर राजा रानी दोनों को सूखे खेत में हल चलाने का सुझाव दिया।
राजा जनक ने बहुत बड़ा यज्ञ किया और फिर रानी के साथ खेत में हल जोतने गए। जैसे ही हल जोतना शुरू किया कि अचानक उनके हल का नुकीला भाग एक घड़े से टकरा गया और घड़ा टूट गया। उस घड़े में एक छोटी सी कन्या थी। राजा ने उस कन्या को अपनी पुत्री मान पालन पोषण करना शुरू कर दिया। हाँ, प्राचीन समय में हल को सीत भी कहते थे, अतः राजा ने उस कन्या का नाम सीता रख दिया। सीता राजा जनक की पुत्री थी, इस वजह से वो जानकी के नाम से भी जानी जाती हैं। एक बार बचपन में खेलते हुए सीता जी ने अनजाने में शिव धनुष पिनाक को एक हाथ से उठा लिया। जिस धनुष को बड़े बड़े शक्तिशाली लोग नहीं उठा पाते थे और सीता ने एक ही हाथ से उठा लिया, यह देख राजा जनक हैरान रह गए। तब उन्होंने ये घोषणा कर दी कि सीता का विवाह उसी से होगा जो भगवान शिव के इस धनुष को उठाकर इसकी प्रत्यंचा को चढ़ा देगा। शिव धनुष पिनाक बहुत ही शक्तिशाली धनुष था, जिसे देवताओं ने राजा जनक को दिया था, क्योंकि राजा जनक शिव के वंशज थे। जब सीता विवाह योग्य हुई तो राजा जनक ने सीता स्वयंवर का आयोजन किया। राजा जनक ने ऋषि विश्वामित्र को भी सीता स्वयंवर में शामिल होने का निमंत्रण भेजा। ऋषि विश्वामित्र राम और लक्ष्मण को ले सीता स्वयंवर में पहुँचे। वहाँ कई राज्यों के कई बलशाली राजा व राजकुमार उपस्थित थे। बहुत से राजा व राजकुमारों ने शिव धनुष को उठाने की कोशिश की, पर वे सब इसे हिला भी न सके। राजा जनक बेहद निराश हो गए थे। तभी विश्वामित्र ने राम को आज्ञा दी और कहा कि जाओ और धनुष को उठाने की कोशिश करो। राम गुरु विश्वामित्र को प्रणाम कर वहां पहुंचे जहां धनुष रखा हुआ था। उन्होंने बहुत ही आसानी से धनुष उठाया और उसकी प्रत्यंचा चढ़ाई। जैसे ही उन्होंने प्रत्यंचा चढ़ाई, धनुष टूट गया। यह देख वहां पर उपस्थित सभी मिथिलावासियों में खुशी की लहर दौड़ गई और राजा जनक का तो खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं था। राजा जनक की प्रतिज्ञा अनुसार अब श्री शिव धनुष टूट चुका था, अतः सीता का विवाह राम से होना तय हो गया।
पर साथ ही साथ गुरु वशिष्ठ ने लक्ष्मण का उर्मिला से, भरत का मांडवी से और शत्रुघ्न का श्रुतिकीर्ति से विवाह भी तय कर दिया। आज की कहानी बस यहीं तक। आपने आज जितनी भी कहानियाँ सुनी, ये रामचरितमानस के बालकांड की है। इसके आगे की कहानी कुछ देर के बाद सुनाऊंगी, तो सुनते रहिए रामचरितमानस के पात्रों की छोटी छोटी कथाएं।